हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। तो आज हमारा जो चैप्टर है वो यही है, कल हमने इसकी वर्ड मीनिंग की थी। फर्स्ट चैप्टर है न्यूट्रिटियस फूड, पौष्टिक भोजन। कैसा भोजन भाई? पौष्टिक भोजन। और जो पौष्टिक भोजन होता है उसमें अगर भोजन के सभी पार्ट अवयव हो तभी वो पौष्टिक भोजन कहलाता है। दूध, दही, हाँ, फल, सब्जियाँ, दाल, अगर ये सभी भोजन के अंदर है तभी वो क्या बनेगा? पौष्टिक भोजन। तो पौष्टिक भोजन आज जो चैप्टर है इसे हम क्या करेंगे? Read करेंगे। क्या करेंगे इसे हम? Read करेंगे। देखिए न्यूट्रिटियस फूड सबको दिखाई दे रहा है, दे रहा है ना दिखाई? देखिए, all the living beings take food to stay alive. All the living beings take food, सभी सजीव प्राणी जीवित रहने के लिए भोजन करते हैं। सभी जो सजीव प्राणी हैं वो जीवित रहने के लिए क्या करते हैं भाई? भोजन करते हैं। We take food every day, हम प्रतिदिन भोजन करते हैं। We take food every day, हम रोजाना भोजन करते हैं। The food helps us body to grow, जो भोजन है वो हमारे शरीर की वृद्धि में मदद करता है, सहायता करता है। The food helps us our body to grow, भोजन हमारे शरीर को बढ़ने में, इसकी वृद्धि करने में क्या करता है? मदद करता है। It keeps us healthy and strong, यह हमें स्वस्थ और मजबूत रखता है। जो भोजन है वो हमें क्या रखता है? स्वस्थ और मजबूत। It gives us energy to work and play. It gives energy to work and play, यह हमें काम करने के लिए शक्ति और खेलने के लिए पावर यानी शक्ति देता है, एनर्जी देता है। जो भोजन है वो हमें काम करने और खेलने के लिए शक्ति देता है। We eat different kinds of food every day, हम प्रतिदिन अलग-अलग प्रकार का भोजन करते हैं। भाई हम रोजाना अलग-अलग तरह का भोजन करते हैं, ऐसा थोड़ी है कि रोज़ हम एक ही तरह का भोजन करते हैं। अरे नहीं, हम रोजाना प्रतिदिन अलग-अलग तरह का भोजन करते हैं। We get this food from plants and animals. We get, हम प्राप्त करते हैं, दिस फूड, इस भोजन को, फ्रॉम प्लांट्स एंड एनिमल्स, पौधों और जानवरों से। यानी भोजन है वो हमें पौधों और जानवरों से प्राप्त होता है। भोजन किससे प्राप्त होता है हमें? पौधों से और जानवरों से।
We get cereals, pulses, vegetables and fruits from the plants. हम पौधों से अनाज, दालें, सब्जियां और फल प्राप्त करते हैं। पौधों से हमें क्या-क्या मिलता है भाई? अनाज मिलता है, दाल मिलती है, फल मिलता है और सब्जियां मिलती हैं। We get milk, eggs and meat from animals. और जो एनिमल्स होते हैं उनसे हमें मिल्क यानी दूध, एग्स अंडे और मीट यानी मांस प्राप्त होता है। तो we get milk, eggs and meat from animals. हम जानवरों से अंडे, मांस और दूध प्राप्त करते हैं। Some people also eat fish. कुछ लोग मछलियाँ भी खाते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं भाई? मछलियाँ भी खाते हैं। We take food three times a day. We take food, हम भोजन करते हैं या लेते हैं थ्री टाइम्स ए डे, दिन में तीन बार। एक दिन में हम तीन बार भोजन करते हैं। इन द मॉर्निंग, सुबह वी टेक ब्रेकफास्ट, हम क्या लेते हैं? नाश्ता लेते हैं। सुबह हम क्या लेते हैं भाई? नाश्ता। In breakfast we take bread, butter, eggs, jam, milk and tea और coffee. We take breakfast. In breakfast यानी ब्रेकफास्ट यानी नाश्ते में वी टेक ब्रेड, रोटी, बटर, घी, एग्स, अंडे, जैम, दूध एंड टी और चाय और कॉफ़ी लेते हैं। We should take light food in the breakfast. We should take light, हमें लेना चाहिए लाइट फूड, हल्का भोजन इन द ब्रेकफास्ट। किसमें भाई? नाश्ते में। हमें नाश्ते में हल्का भोजन करना चाहिए। We take lunch in the afternoon. दोपहर में हम क्या लेते हैं? लंच लेते हैं, यानी दोपहर का भोजन करते हैं। इन लंच, लंच में वी टेक पल्सेस, दालें, हम दालें लेते हैं, चपाती यानी रोटियां लेते हैं, राइस चावल लेते हैं, वेजिटेबल सब्जियां लेते हैं, कर्ड, कर्ड वाला होता है दही, क्या लेते हैं? दही भी लेते हैं, सलाद, और क्या लेते हैं साथ में? सलाद भी। Some people like to eat fish and rice. कुछ लोग मछली और चावल खाना पसंद करते हैं। We take dinner at night. हम रात्रि में रात का भोजन करते हैं। इन डिनर, और डिनर में वी टेक चपातीस, हम चपाती लेते हैं, राइस चावल लेते हैं, वेजिटेबल सब्जियां लेते हैं, पल्सेस दालें लेते हैं, कर्ड दही लेते हैं और साथ में सलाद भी लेते हैं। Some people like to eat meat and fish E T C. कुछ लोग मछलियाँ और मांस खाना पसंद करते हैं। We enjoy sweet dish after dinner. और हम डिनर या रात्रि के भोजन के बाद जो स्वीट डिश है, मिठाइयाँ खाना पसंद करते हैं। Sometimes we also eat vada, idli, dosa, chowmein, chole bhature E T C. और समटाइम्स कभी-कभी We also eat, हम खाते हैं वड़ा, वड़ा पाव, इडली, क्या खाते हैं भाई? इडली, डोसा, चाउमीन और chole bhature. We should eat different kinds of green, we should different kinds of green vegetables and pulses every day. We should eat, हमें खाना चाहिए डिफरेंट काइंड्स ऑफ, विभिन्न प्रकार के ग्रीन वेजिटेबल्स, हरी सब्जियां एंड पल्सेज और दालें एवरीडे, रोजाना। हमें विभिन्न प्रकार की सब्जियां और दालें प्रतिदिन खाना चाहिए। We should always eat clean, fresh, covered and properly cooked food. We should always, हमें हमेशा खाना चाहिए क्लीन, फ्रेश, कवर्ड, साफ सुथरा और ढका हुआ एंड प्रॉपरली और अच्छी तरह से पका हुआ भोजन। हमें साफ सुथरा, ढका हुआ और अच्छी तरह से पका हुआ भोजन ही खाना चाहिए। We should take only that much food which we can digest. We should take only that much food, हमें वही भोजन खाना चाहिए विच वी कैन डाइजेस्ट, जिसे हम पाचित कर सकें, पचा सकें। We should never waste the food, हमें कभी भी भोजन को बर्बाद नहीं करना चाहिए। We should always wash our hands before and after eating the food. We should always wash, हमें हमेशा धोने चाहिए our hands, अपने हाथ, before and after eating the food, खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद में। हमें हमेशा खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद में अपने हैंड वॉश करने चाहिए। We should always take our meals at fixed hours. We should always take, हमें हमेशा लेना चाहिए our meals, हमारा भोजन एट फिक्स आवर, सही समय पर, सही समय पर, सही घंटों पर हमें निश्चित समय पर ही अपना भोजन करना चाहिए। We should not eat anything between the meals. We should not eat anything, हमें कुछ भी नहीं खाना चाहिए बिटवीन the meals, भोजन के बीच में। अगर हम भोजन कर रहे हैं उसके बीच में हमें और कुछ भी नहीं खाना चाहिए। सो, ये आपका जो चैप्टर है ये कंप्लीट हो गया है। अब इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा क्वेश्चन है? First, what do we get from the food. First question क्या कह रहा है देखिए, question number first, what do we get from the food.
What do we get from the food, यानी हमें भोजन से क्या प्राप्त होता है। अभी आपने पढ़ा था कि जब हम भोजन करते हैं तो उससे हमें क्या मिलती है भाई? एनर्जी प्राप्त होती है, और एनर्जी है वो हमारे काम करने के और खेलने के काम आती है। क्या काम आती है एनर्जी? हमारे काम करने और खेलने के। तो क्या आंसर बनेगा इसका? We get energy, sorry, we get energy from the food. What do we get from the food? हमें भोजन से क्या प्राप्त होता है? तो आंसर क्या बनेगा? We get energy from the food. हमें भोजन से क्या प्राप्त होता है? एनर्जी प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, What do we get from the plant? What do we get from the plants? पौधों से हमें क्या प्राप्त होता है? अभी आपने पढ़ा था पौधों से हमें क्या-क्या प्राप्त होता है। पौधों से हमें अनाज, दालें, सब्जियां, फल इत्यादि प्राप्त होते हैं। तो आंसर क्या बनेगा इसका? We get cereals, we get cereals, pulses, vegetables and fruit and fruit from the plants, from the plants. What do we get from the plants? पौधों से हमें क्या प्राप्त होता है? तो we get cereals, अनाज, पल्सेस, दालें, वेजिटेबल्स, सब्जियां एंड फ्रूट, फल फ्रॉम द प्लांट्स। किससे? पौधों से। पौधों से हमें अनाज, दालें, सब्जियां और फल प्राप्त होते हैं। तो ये आपका चैप्टर हो गया complete. So all of you, thank you.